शनिदेव की पूजा का विधान हमारे जोतिश शास्त्र में है शनिदेव को बहुत ही करूर देवता माना जाता है लेकिन पूजा में इनकी विशेश महत्वता होती है शनिदेव को काफी शुबफलतेने वाला बताया गया है अब तो अता दें पूजा के साथ साथ जीवन में जोतिश ग्यान बहुत जरूरी होता है जोतिश की दुनिया में हमें सब कुछ जानना बहुत जरूरी है अक्सर व्यक्ति के जीवन में परिवर्तन होते रहते हैं इन सब का जिक्र हमारी कुंडली में होता है ग्रहों के परिवर्तन से शुब अशुब होता रहता है तभी मनुष्य के जीवन में जो भी उतार चड़ावाते हैं जिससे कभी तो मनुष्य माला माल हो जाता है कभी उसकी किस्मत गड़बड हो जाती है उसका संभंध हमारे सीधे ग्रह की चाल से होता है जोतिश शास्त्र में एक ऐसा संयोग बन रहा है जिससे दो राशियों की किस्मत खुलने वाली है आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि अब 14 साल तक शनिदेव इन दो राशी वालों की किस्मत खुलेंगे इन राशी के लोगों को खुशियों की सौगात मिलने वाली है चली आ रही परिशानी दूर होगी कानूनी समस्याय समाप्त होंगी व्यापार में विशेश लाग होने की उमीद नजर आ रही है आप सभी कारियों में सफल होंगी तो आपको किसी प्रकार का निर्ने लेना है तो आप अच्छी तरह सूच विचार कर लें शनिदेव की आप पर वशेश किरपा होगी आपको खूब धनलाब होगा आपको बता दें आप 14 साल तक शनिदेव जिन राशी पर अपनी किरपा बढ़सान कर दो आपको बता दें राशी तरह सूच झाल तक शनिदेव जुदा एनौर को बता वाнов में अच्छी तरह सूचित किरपा होगी तो आपको खूब धनलाब होगी तो आपको खो आपको खो किर धरूज किरण